Friend, welcome to my kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं homemade creamy white sauce pasta, जो बच्चे को बहुत ही पसंद आएगा और ये pasta इतना क्रीमी बनेगा कि आप इसे बार-बार बनाना चाहेंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन तो प्रेस जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही शानदार और टेस्टी रेसिपी आपके लिए लाती रहूंगी। चलिए शुरू करती हूँ white sauce pasta बनाना। पहले हम pasta को बॉईल कर लेंगे। यहाँ पर मैंने दो गिलास पानी ली हूँ एक पतीले में और मैं एक चम्मच नमक डाली हूँ और यहाँ पर मैं टोटल एक कटोरी pasta का यूज कर रही हूँ। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच रिफाइंड तेल। आप नमक और ऑयल ध्यान से डालिएगा, क्योंकि ज़्यादा अगर ऑयल डाल दीजिएगा तो सॉस की जो कोटिंग होता है वो नहीं होगा पास्ते में। अब इसे हम बॉईल करने के लिए रख देते हैं। देखिए pasta हम लोग का अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है। अब एक pasta हम चेक कर लेते हैं। देखिए pasta आसानी से टूट रहा है, इसका मतलब बॉईल अच्छी तरह से हो चुका है pasta. अब स्ट्रेनर का हेल्प से हम इसे छान लेंगे। पास्ते के ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा ठंडा पानी। ठंडा पानी मैं इसीलिए डाल रही हूँ क्योंकि जो पास्ते का कुकिंग प्रोसेस होता है वो ख़त्म हो जाए। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में डाली हूँ दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए अब इसमें हम डाल देंगे चॉप किया हुआ लहसुन के कलियां, थोड़ी सी प्याज, थोड़ी सी शिमला मिर्च, गाजर और इसे हल्का सा सॉफ्ट होने दूंगी। आप अपने मनपसंद के हिसाब से वेजिटेबल्स डाल सकते हैं, जो आपके पसंद हो, कॉर्न भी डाल सकते हैं। लेकिन जब भी आप स्वीट कॉर्न डालिए थोड़ा सा बॉईल कर लीजिएगा कॉर्न को। अब इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अब इसी पैन में हम डाल देंगे दो चम्मच मक्खन। मक्खन को हल्का सा मेल्ट होने दूंगी और मैं थोड़ी सी रिफाइंड ऑयल जो बच गया था उसे भी डाली हूँ यहाँ पर। अब देख सकते हैं पहले ही था, लेकिन रिफाइंड ऑयल और मक्खन डालने से क्या होगा कि मक्खन नीचे से जलेगा नहीं, इसीलिए थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालिएगा फिर मक्खन डालिएगा। जब मक्खन मेल्ट हो जाए अब इसमें हम डाल देंगे चार चम्मच मैदा। इसे अच्छी तरह से मिक्स करूंगी और गैस का फ्लेम मैंने लो टू मीडियम रखी हूँ। अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हमें तीन से चार मिनट तक चलाती रहूंगी।
तब तक चलाती रहूँगी जब तक मैदे का कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए और हल्का सा एक खुशबू ना आ जाए। चलाते चलाते आप देखिएगा कि हल्का सा एक धीमी सी खुशबू आएगा और कलर भी चेंज हो जाएगा मैदे का। इसका मतलब यही होगा कि मैदा हम लोग का अच्छी तरह से भून चुका होगा। जैसे ही मैदे का कलर हल्का सा चेंज हो जाए, अब इसमें हम डाल देंगे दो कप दूध। दूध डालते डालते इसे अच्छी तरह से मिक्स करती रहूँगी, थोड़ी थोड़ी करके डालूँगी और इसे मिक्स करती रहूँगी ताकि एक भी लम्स ना रहे। और इसमें हम एक उबाल आने देंगे। अब इसी स्टेज में हम डाल देंगे वेजिटेबल्स को और इसे मिक्स कर लूँगी। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच ब्लैक पेपर और इसे भी मिक्स कर लेते हैं। अगर आप चाहे तो थोड़ी सी दूध और डाल सकते हैं, अगर गाढ़ा लगे तो। अब इसमें हम चिल्ली फ्लेक्स डालेंगे और बॉईल किया हुआ pasta डालेंगे। देखिए pasta कितना खिला खिला हम लोग का बॉईल हुआ है। ऑयल और नमक के कारण ही pasta आपस में चिपका नहीं है। अब इसे मिक्स कर लेते हैं। इसमें हम थोड़ी सी नमक डालेंगे। मैंने थोड़ी सी दूध और डाली हूँ इसमें और इसे मिक्स करूँगी। देखिए कितना क्रीमी pasta हम लोग का तैयार है। अब इसमें हम डाल देंगे चीज़ ग्रेट किया हुआ। चीज़ आप चाहे जितना चाहे उतना डाल सकते हैं, जितना आपको पसंद होगा उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। अब चीज़ डालने के बाद इसे थोड़ी देर चलाती रहूँगी ताकि चीज़ अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। कि आप white sauce pasta जब भी बनाएं गर्मा गर्म सर्व कीजिएगा।
मैंने सर्व कर लिया है, आप भी घर पे ट्राई कीजिएगा। अगर pasta के रिलेटेड आपको कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you.